Hello everyone, Hello dear students, कैसे हो आप सब? Hoping that आप सब बहुत बहुत अच्छे होगे तो यहार, JMAN 2021 का आखरी attempt स्टार्ट हो चुका है और आज 26 अगस्त को Shift 1 as well as Shift 2 के exam हो चुके है सबसे पहले तो comment section में जल्दी से बताईए आपका paper कैसा गया है और अगर आप ATB star के star batches में पड़े वे हो तो अपने batch को भी नीचे comment section में जरूर बताए मुझे बहुत अच्छा लगेगा तो यहर देखिए, जिन भी students का exam अभी अगली shift में है कुछ ऐसे blunders हैं, जो काफी students करते हैं, जो आपको नहीं करने हैं आपको distract इस समय नहीं होना है गलती हम कहां करते हैं, देखिए गया, इस paper आएगा तो different different तरह के question आएंगे तो कई बार ऐसे topics के question भी हम इस समय attempt करना शुरू कर देते हैं जिन chapters को हमने ठीक से नहीं पड़ा होता अब एक बात बताओ, जिन chapters को हमने अब तक धंग से नहीं पड़ा जिन topics को हमने अच्छे से नहीं पड़ा तो भाई, उससे तो हमारा अगर उसको हम अब solve करेंगे तो confidence बढ़ेगा या घटेगा, क्या लगता है तुम्हें घटेगा ना, तो इस समय ऐसा कोई भी काम नहीं करना जिससे आपका confidence बढ़ने की बज़ाए घट जाए बात समझ में आ रही है ना, तो इस चीज़ का आपको सबसे में ध्यान रखना है ये blender नहीं करना, बाकी अगली चीज़ ये है कि जो trend follow हो रहा है पेपर अगर आपको difficult लग रहा है, shift 1 का या shift 2 का तो आगे भी वैसा ही paper आएगा, paper कैसा भी हो सकता है, ठीक है तो आपको negative सोचने की ज़रुवत नहीं, पेपर में जो pattern आएगा या जो भी weightage आएगा, वो कैसा आएगा, आप मलब उसको expect कुछ भी नहीं कर सकते यानि expect the unexpected क्योंकि NTA कुछ भी कर सकता है, बाकी अगली बात आप सभी students के लिए, हम एक special crash course लेके आ रहे हैं, J-Advance के लिए आप students काफी बोल भी रहे थे, जिसका नाम है, RCC 3.0 link description में दिया हुआ है, तो पहले से ही full जोश में like कर दे न 30th of August को 2 बजे उसमें enrollment स्टार्ट हो रहे हैं, और बहुती game changing batch होगा उन सभी students के लिए, जो एक महिने में अपनी J-Advance की preparation को boost करना चाहते हैं, ओके गाईज, बाबाई, take care and all the best and check the description given below